नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजन और आप देख रहे हैं your Everyday Guide. और आज है ट्यूसडे और आज के दिन मैं पोस्ट करता हूं एक थ्री मिनट्स की छोटी सी गाइड। लेकिन आज के इस वीडियो में जो टॉपिक मैंने चूज़ किया है और उस टॉपिक को क्योंकि मैं आपको ठीक से एक्सप्लेन करना चाहता हूं, जिसकी वजह से आज की जो ये वीडियो है ये थ्री मिनट्स की नहीं लेकिन ऑलमोस्ट फाइव सिक्स मिनट्स की जाने वाली है। लेकिन खैर समय से फर्क नहीं पड़ता, मेन चीज़ ये है कि जो चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ वो चीज़ आपको ठीक से समझ में आनी चाहिए। तो आज की इस गाइड में मैंने पिक किया है अपने व्यूअर का एक क्वेश्चन, तो आइए इसको देख लेते हैं। तो क्वेश्चन ये है कि सर पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में SWP करें तो कैसा रहेगा, प्लीज़ रिप्लाई। तो सबसे पहले मैं SWP के बारे में आपको शॉर्ट में समझा देता हूं कि SWP यानी कि Systematic Withdrawal Plan क्या होता है और ये कैसे काम करता है। तो जैसे कि किसी फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए हम SIP का यूज़ करते हैं यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको किसी फंड में हर महीने दस दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने हैं तो हम SIP सेटअप करते हैं। सेम ऐसे ही अगर आपको किसी फंड से कुछ अमाउंट बाहर निकालना है, मे बी वो दस हज़ार रुपये हो या बीस हज़ार रुपये हो, अगर आप रेगुलरली हर मंथ वो पैसा किसी फंड से बाहर निकालना चाहते हैं तो उसके लिए हम सेटअप करते हैं SWP यानी कि Systematic Withdrawal Plan. तो SWP का ऑप्शन आपको ऑलमोस्ट सभी ब्रोकर्स पे, ऐप्स पे, म्यूचुअल फंड्स की वेबसाइट्स पे आपको मिल जाएगा। तो इसको सेटअप करने के लिए आपको बस उस फंड पे जाके अमाउंट चूज करना होगा, फ्रीक्वेंसी चूज करनी होगी कि कितने ड्यूरेशन के बाद आपको ये पैसा बाहर निकालना है, और आप इस प्रोसेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। तो ये तो हो गई SWP की बेसिक बात। अब हम आ जाते हैं अपने सवाल के जवाब पे। तो सबसे पहले चीज आती है before you do SWP। SWP का मतलब है कि आप किसी फंड से अपना पैसा बाहर निकालना चाहते हैं और किसी फंड से जब पैसा बाहर निकालने की बात आती है तो यहाँ पर आपको दो चीज़ों का ख्याल रखना होगा। सबसे पहली चीज़ है exit load और दूसरी चीज़ है टैक्सेस। उसके लिए बेटर होगा कि आप सबसे पहले ये वाली वीडियो देख लीजिए जहां पर आपके exit load और टैक्सेस को लेकर दोनों बातें क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद ही आप इस वीडियो को आगे कंटिन्यू कीजिए। बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, यानी कि SWP किसको यूज़ करनी चाहिए। तो SWP जनरली यूज़ की जाती है रेगुलर इनकम के लिए, यानी कि ये ऑप्शन उस इंसान को यूज़ करना चाहिए जो या तो रिटायर हो चुके हैं, उनको अपने इन्वेस्टेड पैसे से ही अब अपनी रेगुलर इनकम निकालनी है, या फिर मैं कहूँ कि अपने मंथली खर्चे निकालने हैं, या उस इंसान को जिन्होंने फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव कर लिया है, जो अब पैसे के लिए काम नहीं करेंगे, पैसा उनके लिए काम करेगा। यानी कि वो लोग जिन्होंने अपने सभी फंड्स में सभी SIPs को, सभी इन्वेस्टमेंट्स को कंप्लीटली बंद कर दिया है, अब वो लोग बस अपने इस इन्वेस्टेड पैसे से थोड़ा थोड़ा पैसा बाहर निकालना चाहते हैं अपने खर्चों के लिए। मे बी उनके जो सभी फंड्स हैं उनमें टोटल इन्वेस्टेड पैसा जो है वो पचास लाख रुपए हो गया हो या एक करोड़ या इवन पाँच करोड़ रुपए हो गए हो, व्हाटएवर। अगर आप अभी वर्किंग है, आपकी इनकम आ रही है, चाहे नौकरी से आ रही हो चाहे बिजनेस से आ रही हो, अगर आपकी कोई भी SIP चल रही है किसी भी फंड के अंदर, यानी कि आपके पास एक्स्ट्रा पैसा है कि आप पैसा इन्वेस्ट भी कर पा रहे हैं, तो SWP यूज करने का कोई भी सेंस या लॉजिक आपके लिए यहाँ पर नहीं है, आप ऐसा मत करना। SWP से जो पैसा आपको मिलेगा वो आप ही का इन्वेस्टेड पैसा है जो आप ही बाहर निकाल रहे हैं, तो बेटर होगा कि आप उस पैसे को तब तक ना छेड़ें जब तक आपकी रियल रिक्वायरमेंट ना हो। थर्ड पॉइंट है रिटायर्ड लोगों के लिए। देखिए, मैं नहीं जानता कि जिन्होंने ये क्वेश्चन किया है उनकी एज क्या है। मे बी आप retirement के नज़दीक हो या फिर आप रिटायर्ड हो चुके हो तभी आपने SWP के बारे में सोचा होगा। तो अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाऊं तो फॉर एग्जाम्पल अगर कभी मैं रिटायर होऊंगा और अगर मुझे SWP का यूज़ करना होगा अपने मंथली खर्चों के लिए, तो मेरी जो भी फंड वैल्यू उस टाइम पे होगी, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ईजी कैलकुलेशन के लिए अभी के लिए मान लेता हूँ कि जिस दिन मैं रिटायर हुआ हूँ मेरे पास जो टोटल फंड वैल्यू है वो है वन करोड़ रुपीज़ की। तो मैं जो SWP अमाउंट सेट करूँगा, यानी कि मंथली अमाउंट जो मुझे withdraw करना है अपने फंड्स के अंदर से, मैं वहाँ पर SWP लगाऊंगा मैक्सिमम वन परसेंट अमाउंट पे, यानी कि एक करोड़ रुपए का वन परसेंट अगर आप निकालेंगे तो एक लाख रुपए पर मंथ का SWP मैं सेटअप करूंगा, जो कि मेरे लिए हर मंथ की एक retirement इनकम होगी। हो सकता है कि उस टाइम पे जो मेरा लाइफस्टाइल होगा उसके हिसाब से मेरा काम पॉइंट फाइव परसेंट यानी कि पचास हज़ार रुपये पर मंथ से भी चल जाए, हो सकता है कि मेरा काम पचहत्तर हज़ार रुपये पर मंथ से भी चल जाए। तो मैं अपने SWP को उसी के हिसाब से सेट करूंगा। तो ये कंप्लीटली डिपेंड करेगा आपके लाइफस्टाइल पे कि आपको उस समय कितने पैसे की रिक्वायरमेंट हो सकती है। तो अगर मैं यही चीज़ आपको एक SWP कैलकुलेटर में कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ, तो इस कैलकुलेटर के हिसाब से अगर मेरा टोटल इन्वेस्टेड पैसा है, मान लीजिए मैं यहाँ पर डाल देता हूँ वन करोड़, तो मेरे पास टोटल इन्वेस्टेड पैसा है वन करोड़ और मुझे पर मंथ यहाँ से withdraw करना है वन लाख रुपीज़। ये मैंने यहाँ पे सेट कर दिया और जो एक्सपेक्टेड रिटर्न रेट है जो कि मेरी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट्स पे मुझे मिल रहा है, अगर मैं मान लेता हूँ कि जिन भी फंड्स में मैंने पैसा इन्वेस्ट किया है उसके हिसाब से मुझे स्टॉक मार्केट से रिटर्न्स मिल जाते हैं बारह परसेंट के, और मैं ये पैसा withdraw करना चाहता हूँ अगले बीस साल के लिए। मान लीजिए आज मेरी उम्र जो है वो है साठ साल की और मैं अस्सी साल की उम्र तक जी जाता हूँ, यानी कि मुझे पैसे की रिक्वायरमेंट है अगले बीस साल के लिए। तो अगर मैं इस हिसाब से इन सभी कैलकुलेशंस को देखता हूँ तो मैंने यहाँ पर बीस साल में जो पैसा withdraw किया है वो है दो करोड़ चालीस लाख रुपए। मेरी टोटल इन्वेस्टमेंट्स थी एक करोड़ रुपए, मुझे उस पर बारह परसेंट के रिटर्न्स भी मिलते रहे। मेरे पास फिर भी जो फाइनल वैल्यू बचेगी अस्सी साल की उम्र पे जाके वो होगी fifty three lakh forty one thousand rupees के आसपास की। यानी कि अगर मैं अस्सी साल की उम्र में इस दुनिया से चला जाता हूँ तो मैं अपने पीछे fifty three lakh forty thousand rupees के आसपास का पैसा छोड़ के जाऊंगा, जो हो सकता है मेरे बच्चों के काम आ जाए या फिर फैमिली में किसी और के काम आ जाए। वहीं अगर मैं इस एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न को बारह परसेंट से गिरा के अगर कर देता हूं कि अगर ये रिटर्न मुझे खाली ग्यारह परसेंट के ही मिलते हैं, तो अगर मैं अस्सी साल की उम्र में इस दुनिया से जाता हूँ तो मैं अपने पीछे दो लाख इकतीस हज़ार रुपये की उधारी छोड़कर जाऊंगा, यानी कि मेरे फंड में उतना पैसा होगा ही नहीं। तो ये जो एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न है इनको आपको अपने हिसाब से कैलकुलेट करना होगा। आप कितना पैसा withdraw करना चाहते हैं इसको आपको अपने हिसाब से कैलकुलेट करना होगा, जिससे कि आप ये अनुमान लगा पाएँ कि आपके पास जो टोटल इन्वेस्टेड पैसा है वो कितने साल चलने वाला है और क्या आपके खर्चे उतने साल तक चल पाएंगे या नहीं चल पाएंगे। तो SWP करते टाइम पे फंड कौन सा है इससे फर्क नहीं पड़ता, वो पराग पारिख है या कोई दूसरा फंड है या कोई इंडेक्स फंड है। अगर आप SWP करते हैं अपने टोटल इन्वेस्टेड पैसे के वन परसेंट के नीचे नीचे, और अगर हम ये अज्यूम करते हैं कि आपको मार्केट बारह परसेंट के रिटर्न दे पा रही है, तो इन सभी कैलकुलेशंस के हिसाब से आपके retirement के बाद आपके जीते जी आपके पास पैसे की कमी कभी नहीं होगी, आपके सारे खर्चे आराम से निकल जाएंगे। आई होप इस वीडियो में आपको सभी चीज़ें SWP के बारे में समझ में आ गई होंगी। अगर ये छोटी सी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है तो इसको लाइक करके मुझे ज़रूर बताएं। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.